है अब किल्हों किल्हाय किलास में आपका सवागत है अ आज की हम किलास में एंडियन कॉंटरेक्ट एक कि थैट एक और इंपोर्टींग टॉपीक कवर करेंगे आज हम यहां भाशा होती है जनरल स्पीकिंग सामने वाली पार्टी ओफर देगी जिस पार्टी के लिए ओफर बनाया गया है वो उसको स्युकार कर लेती है मतलब और एक्सेप्टेंस हावशक होते हैं लेकिन क्वासी कॉंट्रेक्ट एक ऐसा कॉंट्रेक्ट होता है जो की सरकम्ट्रांस पर बेस होता है परिस्थितियां ऐसी बन जाती है कि वह अपने आप ही वहां पर कॉंट्रेक्ट का निर्मान कर लेती है मैंने कुछ वर्ट्स कीवर्ट्स यूज़ करें हम क्वासी कॉंट्रेक्ट को रेसेंब्लिंग कॉंट्रेक्ट भी कह सकते हैं क्वासी कॉंट्रेक्ट का में एसेंशेल होता है क्वासि कॉंट्रेक्त का में एसेंशेल होता है अन्जस्ट tribesmint at a कोस्ट और एक सिंपल एक्जाम्पिल है आप कर लीजिए आपको बहुत सिंपल सिटी से समझ में आ जाएगा ए और भी डेप्टर से यहां पर इन्होंने सी से जो क्रेडिटर की पोजिशन में उससे एक एक लाख रुपा उधाल लिया था अब यहां पर जो ए है वो यहां पर सी को आकर पूरा दो लाख रुपा पे कर देता है पर यहां पर भी इस बात को नहीं जानता है और भी भी बाई मिस्टेक आकर सी को एक लाख रुपा अपने इससे का पे कर देता है अब यहां पर सरकम्टांसिस अपने आप हैराइज हो जा रही है कि भई सी को जो एक लाख कर दो अब यहां पर सबसे बड़ी बात है कि є अनज्ड इन इन् रिच मैंट ए जैसे कि A है और उसके द्वारा A जो है वो एक ट्रेडर है और वह एक दिन B के यहां गया B के यहां पर वो एक बॉक्स लेकर गया और वहीं पर उस बॉक्स को B के यहां पर वो बॉक्स रहे गया यहाँ पर A का intention उस box को देने का B को कहीं से भी freely तो बिल्कुल नहीं था B ने उस box को use कर लिया है B ने उस box का benefit receive कर लिया है भही अब यहाँ पर circumstances क्या arise हो रही है अब यहाँ पर B की अपने आप duty बन रही है कि वो A को compensate करे जो goods उसने use कर लिया है वह उसे वो बापिस करे यह को अपने आप duty राइस हो रही है B की अपने आप condition impose हो रही है हम इसको कहते है क्वासी contract जिसके बारे में हमें बताया गिया है section 68 से section 72 तक बताया गिया है क्वासी contract मैं बहुत simple है के example बताती हूँ से related section 68 से related a है उसने पांच लाख रुपे बी की education में खर्च करे है बी एक minor person है ठीक है क्या यहां पर जो a है वो इन पैसों को recover कर सकता है restore कर सकता है यहां पर a ने बी की education के लिए जो की उसके लिए necessary of life ना कि लगजरी है बी एक incapable पर से ने कॉंपिटेंस और पार्टी याद है यह section 68 क्या क्याता है minor person है unsound mind person है जो कि in capable है उसको कुछ किया जाता है उसकी necessary for life से regarding कोई बात उसको मुहिया करवाई जाती है provide करवाई जाती है तो उसको restore किया जा सकता है लेकिं केवल उसकी प्रॉपर्टी से ही restore किया जा सकता है केवल उसकी प्रॉपर्टी से restore किया जाएगा और ऐसा व्यक्ति खुद यहां पर संबन्ने पर्सनली लाइबल नहीं माना जाएगा हम इसे कहते है section 68 section 69 बताओ उससे पहले पहले एक बार इसको रीट करो a person who is interested in the payment of money a person who is interested in the payment of money which another is bound by law to pay and therefore pay it is entitled to be remused by other अब समझों section 69 जैड एक जमीनदार है उसके पास में एक जमीन है वो इस जमीन को बी पर बी को लीस पर देता है इस जमीन पर revenue बकाया है property tax बकाया है इस tax को pay करने की duty किसकी है by law इस revenue को pay करने की duty by law जैट की है पर जैड अपना revenue जो है property tax बगया जो है उसे pay नहीं कर रहा है कि अगर जैट की दुवारा अपना revenue property tax पे नहीं किया गया तो जो उसकी property है यह वाली जिस पर revenue बकाया था उसको सेल आउट करके पैसा बसूल कर लिया जाएगा और इसी के साथ में इस property के ओपर जो भी contract हो रहा है lease related वो सब भी खतम माना जाएगा अब ऐसे में यहां पर भ revenue पे कर देता है और यहां पर अब जो भी है वो एंटाइटल हो गया है कि वो जैट से उस पैसे को वसूल कर सकता है अब फिर से परिवाशा को रीट कर लो आप person who is interested in the payment of money कौन व्यक्ति है यहां पर अपना आंसर खुद ही बताते चलो मुझे आप person who is interested in the payment of money कौन व्यक्ति आँ के त्रबशे करने के लिए यहां पर वहां जिसका इंट्रेस्ट आइंट कर सकता कर सकता है और इसे कि बताया गिया चौन、「ạजनए РЕस्टूर कर सकता और इसे की बारे बतायाया गया है स्टाइब्स चुकी थी और फिर बता देती हूं एक व्यापारी वह भी के घर जाता है वह भॉक्स लेकर वहाँ बीचे घर जाने पर वह बॉक्स वहीं रह जाथा है यहां पर इक सेवंटी केते हैं यहां पर ड्यूटी बनती है कि वह एको कमपेशेट करें स्ट्रेक्शन सेवंटी बन बहुत सिंपल है एक शॉप कीपर है बी उसकी शॉप पर कुछ खरीदने गया तब वहां पर गलती से बी की वाच वहीं पर रहे गई सी जो की एका सर्वेंट है उसके दुवारा वह वाच देखी गई और वो वाच उसने सर्वेंट ने एको हैंड ओवर कर दी है अब यहां पर ए ने उस वाच को अपनी टेविल की डॉवर में समाल कर रख दिया है किसे और सब्सक्राइब का सर्थ बेंगता सर्वेंट सब्सक्राइब अपने गुट्स को तक राकता है section 72 इसका भी example यह बताया था पर एक बात बता दूं कि यहां पर जो words यूज हो रहे है mistake or coercion यहां पर mistake or coercion का वही मतलब हो general speaking sense में माना जाता है बहुत simple है अगर A है वो एक creditor है उसने B और C जो debters थे उनको 10,000 रुपे उधार दिये थे यहां पर B ने A के पास जाकर total 20,000 रुपे पे कर दिये है C इस बात को नहीं जानता और C भी अपने हिस्से के 10,000 रुपे by mistake A के पास में जाकर deliver कर देता है अब यहां पर A को extra benefit मिला है unjust enrichment मिला है A की duty बनती है कि यहां पर A को पैसा extra मिल गया है वह उसे वह वापिस कर दे और इसी बारे में section 72 में बताया गिया है और इसी के साथ quasi contract section 68-72 complete होता है